मुझे लगता है मैंने सुना था किसी गाउं में आग लगी सभी भाग गए पर दो जलने के लिए मजबूर थे एक अंधा एक लंगड़ा अंधा भाग तो सकता था वो उसे आग दिखती नहीं थी लंगड़े को आग दिखती थी वो भाग नहीं सकता था लंगडे ने अंधे से का आग तुम हमें अपने कंदे पर बिठा लो आख हमारी पाओं तुम्हारे दोनों आग से बच जाएंगे अंधे ने लंगडे को कंदे पर बिठा लिया दोनों बच गए यह कहानी बड़ा सार्थर संवेश देती है आज भी चारों तरफ आग लगी है इरशा की अशांती की और अगर समाज बचना चाहे तो एक ही उपाय है अंधा लंगडे को कंदे पर बिठा ले अंधा कौन और लंगड़ा कौन अंधी जवानी और लंगड़ा बुढ़ापा अगर आज अंधी जवानी लंगड़े बुढ़ापे को कंदे पर बिठा ले चरण हो युगक के और अनुभव की आँखो बृध की तो आज भी समाज इस अशांती की आग से बच सकता है और अगर बृध का सम्मान नहीं हुआ तो सोने की लंका नहीं बची फिर कौन बचेगा